नमस्कार पशुपालक भाइयों, नमस्कार वेटनरी के स्टूडेंट्स और गाइस। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Xylazine इंजेक्शन के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों ये मार्केट में बहुत सारी कंपनियों का मिलता है। आज इसके बारे में आपको पूरा हम बताएंगे कि कब कब पशु में इसको उपयोग में लाते हैं, क्या इसकी डोज रेट रहती है, किस रूट से आप इसे एनिमल में लगा सकते हैं, ठीक है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सब कुछ हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। सो गाइस, अगर आप veterinary classes YouTube channel पर नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन होता है उसको भी आप दबा दीजिए, ताकि हम आपके लिए जो भी वीडियो डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस ये जो Xylazine इंजेक्शन है, ठीक है, ये बहुत सारी कंपनियों का आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे जो इसका मेन काम है एनिमल का, एनिमल को बेहोश करने का, यानी कि एनिमल को ये बेहोश कर देता है जब हम इसको एनिमल में लगाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि हमारा जो एनिमल है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है, ठीक है, अग्रेसिव होता है। वो क्या होता है कि ओनर के कंट्रोल में नहीं आता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा उसको गुस्सा आता है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में पशु में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है, ठीक है। और दोस्तों होता क्या है कि ये जो इंजेक्शन है, कई बार पशु में क्या होता है कि जो हमारी गाय होती है, भैंस होती है, उनमें प्रोलैप्स की समस्या आती है, ठीक है। यानी कि कई बार पशु में क्या होता है कि प्रोलैप्स हो जाता है, तो प्रोलैप्स की ट्रीटमेंट करने के लिए भी पशु को इस इंजेक्शन के द्वारा बेहोश कर दिया जाता है, ठीक है, ताकि ट्रीटमेंट सही से की जा सके। इसके अलावा दोस्तों क्या होता है कि कई बार हम जो छोटे जानवर होते हैं, छोटे पशु होते हैं, ठीक है, जैसे काफ हो गया, बछड़ी हो गई, तो उनके हम सींग निकालते हैं, ठीक है। जब उनकी हम डिसबडिंग करते हैं तो उस समय भी सींग निकालते समय भी छोटे बछड़े बछड़ियों को बेहोश करने के लिए, ठीक है, यानी कि एक एनेस्थेटिक के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों सर्जरी वगैरह करने के लिए भी कई बार पशु में सर्जरी वगैरह की जाती है, तो उस कंडीशन में भी पशु में इस इंजेक्शन को उपयोग में लाया जाता है। यानी कि कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि इस इंजेक्शन का इस्तेमाल पशु को बेहोश करने के लिए किया जाता है।
ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कि किन किन स्पीसीज़ में इस इंजेक्शन को हम सबसे ज़्यादा उपयोग में लाते हैं, ठीक है। सो गाइस ये जो इंजेक्शन है इसको हम जो हमारे लाइव स्टॉक एनिमल्स होते हैं, ठीक है, और लेबोरेटरी एनिमल्स होते हैं और जू में हम जिन वाइल्ड एनिमल्स को रखते हैं, ठीक है, जंगली जानवरों को, उनमें भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जा सकता है। जैसे कि कैटल हो गई, डॉग हो गई, ठीक है, कैट, हॉर्स, तो ये हमारे लाइव स्टॉक एनिमल्स में आते हैं, तो इन एनिमल्स में इसको उपयोग में ला सकते हैं। जो जू वगैरह में जैसे टाइगर हो गया, एलिफेंट हो गया, ठीक है, कैमल हो गया, तो उनमें भी इस इंजेक्शन को इस्तेमाल में लाया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों कुछ ऐसी कंडीशन होती है जैसे कई बार क्या होता है कि पशु शॉक की स्थिति में चला जाता है, ठीक है, तो कई बार पशु को कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ हो जाती है, तो कुछ ये ऐसी इंडिकेशन होती हैं उनमें आपको इस इंजेक्शन का इस्तेमाल करने से बचना है। और ये जो इंजेक्शन है कभी भी एनिमल में इस इंजेक्शन की ओवरडोज़ नहीं देनी है। अगर आप थोड़ी सी भी ओवरडोज डोज जो है पशु को दे देते हैं तो आपके एनिमल को ये दिक्कत कर सकता है, एनिमल की जान जाने के भी चांसेस बन जाते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो गाइस अब हम बात करते हैं कि ये जो इंजेक्शन है ये आपको दो एम एल की वायल में देखने को मिल जाता है, दस एम एल की वायल में देखने को मिल जाता है और इसके अलावा तीस एम एल की वायल में भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो दोस्तों अब हम इसमें बात करते हैं डोज रेट की कि किस एनिमल में किस डोज रेट के द्वारा इस इंजेक्शन को हम लगा सकते हैं। तो दोस्तों डोज रेट बताने से पहले इसका रूट जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसको हम इंट्रामस्कुलर, ठीक है, यानी कि I am root के द्वारा भी एनिमल में लगा सकते हैं और कई बार पशु में इसको हम आईवी इंट्रावेनस रूट के द्वारा भी एनिमल में लगाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो डोज रेट मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो ये जो डोज रेट है इसको आप प्रॉपरली ध्यान से सुनिएगा और नोट डाउन कीजिएगा अगर आप वेटनरी के कोई प्रैक्टिशनर हैं, ठीक है। तो क्योंकि इसकी जो डोज रेट है उसमें थोड़ी सी भी हमको जो है बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं करनी है, क्योंकि एक आप कह सकते हैं कि एक काफ़ी ख़तरनाक हो जाता है जब इसकी ओवरडोज एनिमल को लग जाए तो। तो गाइस अब हम बात करते हैं डोज रेट की, ठीक है। तो गाइस अगर मैं आपको बहुत डीपली इसकी डोज रेट बताऊंगा, ठीक है, तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं कोशिश करूंगा कि आपको एमएल में ही डोज रेट बताएं। तो दोस्तों इसकी जो डोज रेट अगर हम गाय में बात करें तो गाय में अगर आप इसको I am root से देते हैं, ठीक है, तो I am root के द्वारा गाय में इसकी जो डोज रेट है वो रहेगी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर वन पॉइंट फाइव एम एल, ठीक है। हंड्रेड के जी बॉडी वेट पे ये डोज रेट मैं आपको बता रहा हूँ। तो हंड्रेड के जी बॉडी वेट पर हम गाय को वन पॉइंट फाइव M L intramuscular route के द्वारा इस इंजेक्शन को दे सकते हैं। अगर हम इंट्रावेनस रूट से गाय को इस इंजेक्शन को देते हैं तो 0.15 से लेकर 0.27 M L पर 100 के जी बॉडी वेट पर हम इंट्रावेनस गाय को स्लो आईवी दे सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं हॉर्स की, यानी कि घोड़े की। तो घोड़े को अगर हम 100 किलो की बात करें तो 100 किलो के घोड़े को आप 3 से लेकर 5 एम एल तक इंट्रावेनस इंजेक्शन लगा सकते हैं, ठीक है, और वो भी स्लो इंट्रावेनस, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों हम बात करते हैं डॉग की। तो दोस्तों डॉग को क्या कर सकते हैं कि 0.05 से लेकर 0.15 M L पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से इसको हम लगा सकते हैं डॉग में, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं जो हमारी शीप है, भेड़ है, तो उसमें भी हम क्या है कि 0.05 से लेकर 0.1 M G पर के जी बॉडी वेट पर इसको लगाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों जो वेटनरी के प्रैक्टिशनर भाई हैं वो इस बात को समझ रहे हैं, लेकिन इसकी जो डोज रेट है वो यही है और इसी हिसाब से इसको लगानी है। बात करें पिग की, तो दोस्तों पिग में आपको 2 से 3 M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से लगानी है, ठीक है। और बर्ड्स की हम बात करें, क्योंकि बर्ड्स में भी इस इंजेक्शन को उपयोग में लाते हैं, तो 5 से 10 M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से इसको लगाना है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि दोस्तों इसकी जो डोज है वो बहुत ज़्यादा एनिमल में नहीं जाती है, हालांकि हॉर्स में इसकी जो डोज रेट है वो ज़्यादा चली जाएगी। इसके अलावा जो अदर स्पीसीज़ है उसमें बहुत कम डोज रेट xylazine इंजेक्शन की रहती है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इसको लगा सकते हैं और इंट्रामस्कुलर ही इस इंजेक्शन को आपने, जैसे कि कैटल है, ठीक है, उसके बाद जो डॉग है, ठीक है, तो इनमें आपको इंट्रामस्कुलर लगाना है और हॉर्स में इंट्रावेनस इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब।